महराथ जी, भगवत प्राप्ति किस परकार से की जाए, कि भगवत प्राप्ति हो जाए, ब्रम को कैसे पाया जाए, भगवान की क्रिपा कैसे प्राप्त हो, उसके विस्षे में हम सब जानने के जिग्याशू हैं इसके लिए तो सबसे पहले उसे आयशा निरुत होना चाहिए कि जैसे सर्फ केचली को छोण देता है वैसे वो बाहप्रपंच को छोण दे अर्थात अगर भगवत प्राप्ति की वो इच्छा रखता हो तो जितना भी प्रपंचे उसे सबसे पहले उसे छोण दे और निरले उस तरह रहे जैसे जगत में कमल तो रहता है पानी में लेकिन उससे अलग रहता है उसे बाहर प्रपंचों को छोड़ करके किवल हीश्वर का ही चिंतन करना चाहिए संधाया आधी करते करने के बाद हो किवल परमात्मा का चिंतन करे परमात्मा का चिंतन करेगा तो एक मंत्र होता है उस मंत्र का हमेशा जाब करना चाहिए जब उस मंत्र का जाब करेगा तो परमात्मा का एक विशेश मंत्र है जो अगर उसका जब किया जाए तो परमात्मा की प्राप्ति हो जाती है लेकर उसके लिए ये साधन जरूरी है कि वह निर्मल होना चाहिए परमात्मा की प् उसको प्राप्त करना चाहता है, पहले उतने ही इस्थिती का बन जाए, तब उस परमात्मा की प्राप्ती होगी, आन्य था प्राप्ती नहीं होगी, यद्य भी उनके भजन से उनके समीप रहने का ये आनंदों से प्राप्त होता रहता है, और परमात्मा की प्राप्ती तो त बहुत ही संघर्ष करना पड़ेगा यद्यभी भक्ति से परमात्मा के कुछ गुणों का शंग हो सकता है लेकिन परमात्मा की प्राप्ति के लिए उसे तब करना पड़ेगा बिना तब के परमात्मा की प्राप्ति नहीं होती वो बात अलग है कि कोई कहते कि स्वपने में आय गई या वह हो गए लेकिन जो सास्तोर मत है तो उसमें यही женщ ona की मेरी प्राप्ती जो है करता है कि जो भग्त मुझे आत्म समर्पन करकर को जैता ता है परमातमों कहता है चल कपट छोण करके अपनी हिर्दे रूपी गुफा में मेरा निरतन दर्शन करता रहता है उस भक्त को मैं अन्तहा अन्तहा या अन्त समय तक उसे सिद्धी प्रदान कर देता हूँ तो ये हुई भक्त की इस्थिती का अवलोकन यद्य भी अगर कोई सोची की मैं साथ्षात कार कर लो क्योंकि सास्त्रों में ऐसा आया है कि हिर्दे देश का दर्शन भी दर्शन माना जाता है तो हिर्दे देश का दर्शन तो हो जाता है लेकिन साथ्षात कार करने में उसे बहुत तब करना बिना तपके प्रमात्वा की प्रीब्ती नहीं होती. तो जैसे कुछ ब्रक्ती है जैसे भगवत प्राप्टी चाहते हैं, लेकिन वो बाहर आके तपस्टें नहीं कर सकते, इनके लिए क्या जैसे जो घर में भी रहे कर की गया भगवान को पाया जा सकता है? घर में रह करके भगवान को प्राप्त करना बड़ी टेड़ी खीर है, जैसे जनक जी रहे, ऐसे अगर उपरत अवस्था में भी कोई रह ले, लेकिन भगवत की प्राप्ति उसे घर में होना बड़ा कठिन है, ऐसे नहीं कह सकते कि नहीं होगी, पर बहुत कठिन है, क्योंकि जो जिसको प्राप्त करना चाहता है, उस तांते को हमेशा वही धारन करता रहे, तब उसकी प्राप्ती होगी, अब जब बीज बीज में कोई और कार करना है, फिर कोई और कार करना है, इस अवस्था में परमात्मा की प्राप्ती नहीं होती, हाँ, उस अवस्था में तुम ठब का पालन करता है वरण धर्म का पालन करता है तो उससे घर पर भी रह espaço कि जादा से जादा से सरलता से प्रभु की कृपा और रृत प्राप्त हो शंक्राचार्जी रहतरन उपी निशद में कहते हैं जेदि घर में कोई रह करके ब्रह्मचर अवस्था में रह जाए और निरंतर परमात्मा का चिंतन करे तो उसे अम्रत प्राप्ति की प्राप्ति हो जाती है अर्थात परमात्मा की प्राप्ति विशेश महत्त दिया जाता है जो योग की प्राप्ति कहलाती है जो योग का मतलब होता है अप्राप्ति की प्राप्ति का नाम योग है तो जो योग है वो परमात्मा की प्राप्ति है तो कहते हैं जो ब्रह्मचर रूप से धारण रह करके परिवार का भी देख भाल करना है और नाम जप महिमा के साथ तो जैसे कि इसका कोई साधना है कि इतना समय तक जप करना चाहिए इसके लिए कैसे क्या साधना है साधना हमारे शास्त्र में संधयाओं की दी गई हैaráग लिए सब्सक्रावे उस न्राजळने के पहले इस संधयाओ में स्याओं अपर िद्धान ‪े सबीटियाओं नियों अगर समय बीच में इसके अलावा भी मिले तो उसमें भी वो बैठ कर जब करे जब शे उसका जो मन है परमात्मा की और खिचेगा परमात्मा की और खिचने कतात पर ये है कि जब उसका विधान धर्म में बन जाएगा तो हो सकता है कि उसको परमात्मा या इस जनम में नहीं य किन चीजों का वो पालन करें उपासर ना करने वाले दक्ति को तामसी भोजन नहीं करना चाहिए जो ऐसा सास्त्रों में पाया गया है कहीं-कहीं लैसुन है प्याज है कहीं-कहीं गायजर मूली और लौकी का भी कहीं-कहीं कुमडे का भी इनका निशेद कर देना चाहिए और स पास्त्रों में ऐसा भी आया है कि हलका दली आली खिचनी दूधादी का सेवन करें जिससे हमारा मन जो है बड़ा ही प्रशन बना रहे मन प्रशन होने से ही ध्यान लगता है ध्यान से ही वो धारना बना करके समाधी में जा सकता है और बिना समाधी के परमात्मा की अनुभूत और परमात्मा की जितनी करीवी पहुंचता जाएगा ये स्वभाव है कि परमात्मा उसको जितना हो सहेगा उसे निकटता देते जाएगे जितनी निकटता जीव चाहता है परमात्मा उतनी निकटता उसे प्राप्त कराते हैं यदि उसका द्रण निश्य हैं तो इसी जनम में तो भी पर्मातमा की प्राप्ति कर सकता है, लेकिन उसके लिए एकांत बहुत जरूरी है, क्योंकि उसे कोई बीच में हस्ता चेप न करे, और वो अन्मढ़त पर्मातमा का नाम सुमरं करता रहे, तो इसमें उसे जन्म के अंतानतरगत भी परमात्मा की प्राप्ति हो शकती है ये तो इसमें खान पान के साथ साथ क्या कपड़ों का भी कोई परिधान या निशेध की स्थिती है कि या मतलब किसी भी प्रकार से रहा जा सकता है परधान तो हमारी भारती शंस्कृति की ही नहीं है पुर्षों का दोती कुर्ता इस्त्रियों का दोती ही है यद्यपी परधान हमारे बुद्ध जीवी लोग अपने हिसाब से कर ही रही है और यह देखा जाए तो यह विशेश कर माइने रखता है परवेश बच्चा किस परवेश में उसका समय जाद तर जाता है परवेश ही बच्चे को आगे बढ़ाता है और परवेश ही बच्चे को गिरा देता है इसलिए उसे काउन से परवेश में उठन ofayठन करना चाहिए यह सोज विचार के समाजी लोग अपने आफ सवताही करते रहते हैं कितना नाम म इसलिए हम तो यहीं कहेंगे कि किकि को यह हो कि हमें प्रतिक्ष इस दिवता करनी है तो उसका करपा पाथरता प्राप्त हो जाने हुआ है लगभन नाव कर जब कप तक में हो सकता है नित्यप्रति कितना जपने का जा सकता है, ये अपनी स्वतंतरता कोई बंधन नहीं है, कितना जपने एक दिन में, ये कि नौकरोण का टारगेट मतलब रहें नौकरोण जपने का भी धान है, तो गैतरी कम से कम तीन हजार रोज जपने, तो उसका मोक्ष हो जाता है, अब करोण तक वो पहुचने में सरलता हो जाएगा, या अलग है वो तो अलग है, नौकरोण एक लक्ष है, अनुष्ठान है, और ये दाइनिक चीज में आती है, जी